हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलिए आज मैं आप सबके लिए एक्सप्लेन करने जा रही हूँ Flash Season 8 का आखिरी एपिसोड। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था इस सीजन के आखिर में एक बार फिर से रिवर्स Flash वापस आ चुका था। अब भाई इस बार इस Thawn ने क्या गुल खिलाई थी वापस आने के लिए ना, हम आज के इस एपिसोड में देखने वाले हैं। अब चूंकि फ्रेंड्स ये इस सीजन का आखिरी एपिसोड है, मैं कल से ना Arrow Season 2 की कहानी को वापस से कंटिन्यू करने वाली हूँ, तो आप हमें यूँ ही सपोर्ट करते रहिएगा। तो चलिए आज के एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं, जिसकी शुरुआत वहीं से होती है जहां हमने लास्ट एपिसोड को ख़त्म करा था, जहां एक बार फिर से रिवर्स Flash की वापसी हुई थी, जिसे कि इस बार negative स्पीड फोर्स ने लाया था अपनी छवि बरकरार रखने के लिए, क्योंकि जैसे Flash पॉजिटिव फोर्स का अवतार था वैसे ही Thawn negative फोर्स का। अब यहाँ पर Thawn अपनी वापसी से खुश होता हुआ Flash को बोलता है, बोला था ना तुम्हें मारने का कोई ना कोई उपाय तो ढूंढ कर ही रहूंगा। वैसे तुम्हारी बीवी उतनी भी यूजलेस नहीं थी, इस बार तो वो बड़ा काम आई मेरे, ना वो बीमार पड़ती, ना पॉजिटिव फोर्स कमज़ोर पड़ते और ना ही negative फोर्स मुझे जिंदा कर पाते। अब इतना सुन बैरी को काफ़ी गुस्सा आ जाता है और ये अपनी करंट से Thawn पर जानलेवा हमला करने लगता है कि तभी यहाँ पर फ्यूचर से बाट और नोरा भी आ जाते हैं, जो अपने पिता यानी कि बैरी को इतने गुस्से में देख शांत कराते हुए बोलते हैं, इनकी मम्मी यानी कि आयरिस मरी नहीं है, अगर वो सच में मरी होती तो हम इस टाइमलाइन से गायब हो जाते, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, तब जाहिर सी बात है आयरिस जिंदा ही होगी। इधर ये बातें बैरी को बता ही रहे होते तभी हम Thawn को देखते हैं अचानक से ब्लैक एंड व्हाइट पार्टिकल के रूप में यहाँ से गायब हो जाता है। जिसके बाद ये लोग भी स्टार लैब आ जाते हैं, जहाँ पर बैरी negative फोर्स में जाने की जिद कर रहा होता है, क्योंकि इनके सैटेलाइट के मुताबिक Thawn इस प्लानट पर इन्हें कहीं नहीं दिख रहा था, तो जाहिर सी बात है वो इस वक्त negative फोर्स में होगा। क्योंकि अब negative फोर्स में जाना बैरी के लिए खतरनाक हो सकता था, सभी इसे ऐसा करने से मना करते हैं। और सेसिल भी बैरी से जब बात करने की कोशिश करती है, बैरी अपने फैसले पर अटल होता है, जिसे देख नोरा सभी को बाहर जाने बोल बाट के साथ मिलकर एक बार फिर से अपने पिता के गुस्से को शांत करने की कोशिश करती है। पर बैरी अभी भी आयरिस के जाने से सदमे में था और ये बार बार यही दोहरा रहा था कि किस तरीके से आयरिस ने इसके गोद में दम तोड़ा। ये इस बार तो Thawn को बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला है। वहीं अब आगे हमें आयरिस को दिखाया जाता है जो कि सच में जिंदा थी और ये टाइमलाइन में हुए उलटफेर की वजह से जाकर टाइम स्टोन में कैद हो जाती है, जहाँ की इसे डायमंड की यादें मिलती है और वो आयरिस को बताता है कि आयरिस इस वक्त टाइम स्टोन में कैद है। और साथ ही ये भी कि किस तरीके से negative फोर्स ने आयरिस की बीमारी का फ़ायदा उठाकर Thawn को वापस इस रूप में लाया है। पर घबराने की बात नहीं है, अगर आयरिस चाहे तो ये यहाँ से बाहर निकल सकती है, पर बाहर जाने का रास्ता आयरिस को खुद ही ढूंढना पड़ेगा। वहीं इधर अब बैरी अपनी टीम को बताता है कि बैरी ने फैसला कर लिया है कि ये negative फोर्स के अंदर जरूर जाएगा, जिसे सुन सभी बैरी को भेजने की तैयारी में जुट जाते हैं कि तभी यहाँ पर सेसिल बैरी के माइंड में चल रहे Thawn को मारने वाली बात को जान जाती है और फिर बैरी को समझाने लगती है कि बैरी को ठंडे दिमाग से सोच विचार करके ही अपना अगला कदम उठाना चाहिए। अब सेसिल इतना यहाँ बोल ही रही होती कि तभी इसे किसी की आवाज़ें सुनाई पड़ती है जो सेसिल का नाम पुकार रहा होता है, जिसे जब सेसिल अपने दिमाग को कंसंट्रेट कर सुनती है तो ये और कोई नहीं बल्कि पॉजिटिव बशीर होता है जो सेसिल से बोलता है सेसिल इसकी मदद करे, सभी पॉजिटिव फोर्सेस इस वक्त बेहद ही कमज़ोर है। और फिर बशीर यहाँ से गायब हो जाता है। वहीं अब आगे में negative फोर्स में Thawn को दिखाया जाता है, जहाँ अपने सामने बाकी फोर्सेस को देख Thawn इनसे पूछता है आखिर इन लोगों को Thawn से क्या चाहिए। जवाब में फोर्सेस Thawn को बताते हैं दरअसल इन फोर्सेस का जन्म अभी नहीं हुआ बल्कि ये तो हमेशा से ही थे, जो कि हर वक्त से Thawn के साथ ही थे। और Thawn बेवकूफ़ को ऐसा लग रहा था कि इसने ये negative पावर उस सो कॉल्ड ब्लॉक डिवाइस से पाई है, जिसे सुन यहाँ पर Thawn दंग रह जाता है। आगे फोर्सेस Thawn को स्थिर कर इसमें अपनी पावर डाल देते हैं, ये बोलते हुए कि अब वक्त है Thawn में कुछ बदलाव की। तब हम व्यूअर्स देखते हैं Thawn की आंखें चमकने लगती है। वहीं इधर Flash टीम अपनी पहली कोशिश में नाकाम हो जाता है बैरी को negative फोर्स में भेजने के लिए, जिसे देख मीना फ्रस्ट्रेट होकर अपने लैब में जाती है ब्लॉक डिवाइस को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि मीना को ऐसा लग रहा था सारे फसाद के जरिए डिवाइस ही है। तभी बैरी आकर इसे रोक लेता है और इस ब्लॉक डिवाइस को देखकर बैरी को आइडिया आता है, जिसके लिए पहले तो मीना को फुल्ली negative फोर्स से चार्ज करता है और पिछली बार जिस तरीके से मीना ने एबोथ में अपनी पावर डाली थी उसी तरीके से खुद के अंदर डालने बोलता है ताकि बैरी के अंदर भी negative स्पीड आ जाए, तभी आसानी से negative फोर्स में अंदर जा सकता है। आगे ये दोनों ऐसा ही करते हैं। तब मीना से स्पीड पाकर यहाँ बैरी सीधे negative फोर्स में पहुंच जाता है, जहाँ Thawn की चमकती आंखों को देख बैरी जब negative फोर्सेस से पूछता है कि आखिर ये लोग Thawn के साथ कर क्या रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, जवाब में negative डियोन बोलना शुरू करता है, Thawn की छोड़ो, आगे जो होगा ना Flash उसके जिम्मेदार सिर्फ तुम होगे। Thawn से इसकी स्पीड छीनकर तुमने हम फोर्सेस को काफ़ी तकलीफ दी है, पर अब बस हमारा अवतार वापस लौट आया है और अब तकलीफ झेलने की बारी तुम्हारी। और इतना बोल डियोन वापस से बैरी को इसके प्रेजेंट वाली दुनिया में भेज देता है, जहां बैरी वापस आते ही ये सारी बातें अपनी टीम को बस बता ही रहा होता है कि तभी चेस्टर अपने सैटेलाइट से मिल रहे सिग्नल से बताता है कि इनके सिटी की ओर अधिक मात्रा में negative काइनेटिक टाइकोन आ रही है, जहां बाहर हमें रिवर्स Flash को उसका अपडेटेड वर्जन में दिखाया जाता है, जिसका कि इस बार सूट ब्लैक होता है और इसमें सभी negative फोर्सेस की पावर्स होती हैं, जिससे कि Thawn इस वक्त बैरी से काफ़ी ज़्यादा ताकतवर होता है और ये सिटी में उतरकर लोगों की जान लेना शुरू कर देता है। अब ये सब Flash टीम टीवी पर देख रहे होते हैं। तब बैरी बोलता है अच्छा तो फोर्सेस इस तरीके से बदला लेना चाहते थे पूरे सिटी को नष्ट करके। तब सभी की जान बचाने के लिए Flash, मीना, नोरा और बाट यहाँ से निकल पड़ते हैं। वहीं दूसरी तरफ आयरिस भी टाइम स्टोन से बाहर निकलने के लिए पूरी कंसंट्रेशन के साथ अपनी बॉडी में करंट पैदा करती है, क्योंकि फ्रेंड्स कहीं ना कहीं आयरिस भी तो पॉजिटिव फोर्सेस से कनेक्टेड ही थी।
जिसके बाद आयरिस के शरीर से ढेर सारा करंट पैदा होती है और ये टाइम स्टोन से आज़ाद होकर सीधे अपनी रियल की दुनिया में आ जाती है। वहीं इधर Thawn को रोकने के लिए जब चारों स्पीडस्टर इसके सामने आ खड़े होते हैं, Thawn यहाँ पर बड़े ही आसानी से निगेटिव डियोन वाली पावर से पहले तो बार्ट, नोरा और मीना को हजारों साल पहले पास्ट में भेज देता है। और ये सीन यहीं पर कट होकर अब सेसिल पे आती है, जो कि पॉजिटिव फोर्सेस को वापस लाने के एलेग्रा के साथ सीसी मीडिया आती है और साथ में रोजा और क्वीन को भी लाती है ताकि ये दोनों सेसिल को कंसंट्रेट कर बशीर को कांटेक्ट करने में मदद कर सके। जिसके बाद सेसिल रोजा और क्वीन के हाथ को पकड़कर बशीर पर फोकस करती है, जिसके साथ यहाँ बशीर वापस आ जाता है और सभी को यह बताता है कि चूंकि बशीर कमज़ोर पड़ रहा था, इसने कुछ दिन पहले अपनी पावर थोड़ी थोड़ी कर पावर सेसिल में डालनी शुरू कर दी थी और यही कारण था कि सेसिल का पावर अचानक से हज़ार गुना बढ़ गया था और इसने रोजा और क्वीन की पावर तक को भी ले ली थी। और अब चूंकि सेसिल की पावर इसके चरम सीमा पर थी, बाकी फोर्सेस को भी जल्द ही लाना होगा। जिसके बाद बशीर अपना मास्क सेसिल को पहनकर बाकी फोर्सेस को ढूंढने बोलता है, जिसे जैसे ही सेसिल पहनती है ये मास्क चमकने लगती है और साथ ही सारे पॉजिटिव फोर्सेस भी सेसिल को मिल जाते हैं, जिसे देख बशीर फौरन ही उनके पास चला जाता है ताकि ये लोग मिलकर Flash की मदद कर सके। वहीं दूसरी तरफ Flash लगातार Thawn पर जब वार कर रहा होता है, पर Thawn पर इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, जिसे देख Thawn अब Flash के नज़दीक आकर बोलता है, अब बताओ किसकी स्पीड ज़्यादा है। और फिर मुस्कुराते हुए जैसे ही Flash को जान से मारने ही वाला होता है, यहाँ पर बाकी चारों फोर्सेज आ जाते हैं जो कि मिलकर पार्टिकल के रूप में Flash के अंदर समा जाते हैं। जिसके बाद क्या Flash भी Thawn जितना ही ताकतवर हो जाता है। तब Flash बोलता है, अब क्या कहोगे Thawn, अब तो हम बराबर है ना। जिसे सुन Thawn गुस्साते हुए Flash पर हमला करने लगता है, ये बोलते हुए कि मैं हमेशा से सबसे बेटर हूँ। जिसे सुन Flash अब Thawn को ही उठाकर पटक देता है। और फिर यहाँ एक बार फिर से हम व्यूअर्स को Flash वर्सेस रिवर्स Flash की दमदार वाली फाइट दिखाई जाती है, जो कि काफ़ी मज़ेदार होती है। पर इस भयंकर युद्ध के कारण सिटी को काफ़ी तबाही झेलनी पड़ रही होती है। तब आयरिस पहले तो अपने डैड जोए से मिलती है और फिर जे गैरिक को बोल बैरी के पास आकर बोलती है, मैं अब पूरी तरीके से ठीक होकर लौट आई हूँ, पर इस फाइट को जल्दी ख़त्म करो, सिटी बर्बाद हो रही है। जिसे सुन Flash अब जे को बोल वापस से आयरिस को भिजवा देता है और इस फाइट को इसके अंजाम देने के लिए बैठकर अपनी पूरी ताकत को एकत्रित करने लगता है। जिसे वो देख मुस्कुराता हुआ Thawn भी अपनी पूरी ताकत से बहुत सारा रेड वेव पैदा करता है और फिर सिटी की तरफ इसे भेज देता है, जो कि धीरे धीरे कर सभी को अपने अंदर समाते जा रही होती है। तभी हम Flash को देखते हैं, ये अपनी पावर से पहले तो वक्त को ही एकदम से रोक देता है और फिर इसे उल्टा घुमा देता है, जहां रेड वेव वापस से उल्टा एक साथ Thawn के अंदर ही समा जाती है, जिससे कि Thawn का नामो निशान तक मिट जाता है, यानी कि Thawn ओवर पावर के कारण मारा जाता है।
जिसके बाद अब Flash चुटकी बजाकर बार्ट, नोरा और मीना को वापस बुला लेता है और फिर ये लोग स्टार लैब आ जाते हैं, जहाँ पर चेस्टर सबको चेक करता है और बताता है कि बैरी के शरीर से फोर्सेज अब जा चुके हैं, आयरिस की बीमारी अब पूरी तरीके से ठीक हो चुकी है और सिसिल की पावर भी वापस पहले की तरह ही हो गई है। वहीं अब आगे सभी से अलविदा लेकर बार्ट, नोरा, जे और जॉन भी अपने टाइमलाइन ईयर 2049 के लिए निकल पड़ते हैं। वहीं इधर अब हम मीना को देखते हैं। ये इंसिडेंट के बाद मीना की स्पीड भी खत्म हो जाती है और ये पहले की तरह ही एक साधारण इंसान बन जाती है। वहीं आगे आयरिस के ठीक होते ही डियोन भी पूरी तरीके से ठीक होकर टीनिया की मम रेनी को भी ढूंढकर वापस से Flash के द्वारा भिजवा देता है, जिसे देख के टीनिया भी काफ़ी खुश होती है। जहाँ एक तरफ ये सब चल रहा होता है, अब हमें मार्क को दिखाया जाता है, जो कि जब पॉट के अंदर कैथलीन को डालकर बाहर इंतजार कर रहा होता है, इसके मशीन में कुछ गड़बड़ी हो जाती है। जिसके बाद जब पॉट खुलती है तब मार्क परेशान सा पूछता है, तुम फ्रोस्ट हो ना या कैथलीन हो? तब अंदर से एक अनजान आवाज़ आती है, मैं शायद दोस्त हूँ। डैट मीन्स की फ्रेंड। अब इस मशीन में गड़बड़ी के कारण यहाँ पर क्या हुआ है ये अब हम व्यूअर्स को नहीं दिखाया जाता है, शायद मे भी हमें ये नेक्स्ट सीजन में दिखाया जाए। वही अब इस एपिसोड के आखिर में हम आयरिस और बैरी को देखते हैं, जो कि जब साथ में क्वालिटी टाइम गुजार रहे होते हैं, जहाँ बातों ही बातों में आयरिस बैरी को बोलती है, अगर ये निगेटिव फोर्सेस हमेशा से थे, उनका अवतार Thawn था, जो कि अब वो नहीं रहा, निगेटिव फोर्सेस अपना नया अवतार जरूर लाने की सोच रहे होंगे। जिसे सुन बैरी बोलता है, जो भी हो मैं इस बार पहले से ही तैयार हूँ। और इसी के साथ अब हमें फ्यूचर ईयर 2049 के एक लैब में ब्लू कलर की लाइट दिखाई जाती है, जो कि अचानक से चमकने लगती है और ये एपिसोड सीजन 8 के साथ यहीं पर अब ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अब Flash Season 9 में भी ना नेक्स्ट ईयर के फरवरी या मार्च में आने वाली है, तब तक हम यूँ ही इंतजार थोड़े ना करेंगे। Flash ख़त्म हो गया तो क्या हुआ, कल से मैं ना एरो सीरीज को वापस से कंटिन्यू कर रही हूँ, जिसके बीच में ना आपको Flash टीम भी क्रॉस ओवर एपिसोड में ज़रूर दिखेंगे। तो बस आप सबसे अनुरोध है, Flash की तरह ही ना एरो को भी सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.